Hello everybody, मैं Rajesh sir, आपका mathematician, life coach and motivational speakers. आज आपकी ज़िंदगी बदलने वाली है। मैं आपके मैथ्स को जनरल लाइफ से रिलेट करने वाला हूं। तो कैसे क्या अब सक्सेस का क्या मंत्र होता है मैं आपको आज बता रहा हूं। तो अगर मैं अल्फ़ाबेटिकली ए से जेड तक लिया, this is digit 1 to 26। अब आप देख रहे हैं कि 100% होगा वही सक्सेस की गारंटी है। तो सबसे पहले अगर मैं ए को आप 1 मान लें, बी को 2 मान लें, सी को 3 मान लें, डी को 4 मान लें, एज it is Z को 26। अगर बहुत सारे लोग करते हैं कि हार्ड वर्क से सक्सेस पाया जा सकता है, लेकिन अगर मैं हार्ड वर्क को नंबर से अगर कंपेयर करूं तो इसका सम क्या आ रहा है, 98%, मतलब ये 100% नहीं है। तो सक्सेस की कोई गारंटी नहीं है हार्ड वर्क से। तो अब अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि भाई 100% के लिए क्या चाहिए, तो अब यहाँ आपका जैसे लक कि लक अच्छा होना चाहिए तो 100% सक्सेस हो सकता है। अगर मैं इसको डिजिट से कंपेयर करूँ, this is 47%, मतलब इसमें भी आपका 100% नहीं आया, लेकिन लक के कंपेरिजन्स में hard work is more preferable. अब आप अगर बोलिए कि सर 100% क्या है, तो अगर मैं नॉलेज को कंपेयर करूं नंबर से, तो नॉलेज को अगर आप ऐड कर रहे हैं तो यहाँ क्या आ रहा है, 96%। तो that means इसमें भी आपका 100% नहीं आ रहा है। तो अब आप बोलेंगे कि भाई 100% कैसे होगा, तो इनमें से कोई भी 100% स्कोर नहीं कर सकता। तो फिर वह क्या है जो 100% स्कोर कर सकता है, तो कुछ लोग कहेंगे मनी। अब अगर मैं मनी को नंबर से कंपेयर करूं तो ये भी क्या आ रहा है आप 72%, मतलब मनी से भी आप 100% सक्सेस नहीं कर सकते हैं। तो कुछ लोग कहेंगे कि भाई लीडरशिप अगर अच्छा हो तो 100% सक्सेस पाया जा सकता है। तो अगर मैं लीडरशिप को भी अगर नंबर से करूँ तो ये भी एक भी क्या आ रहा है आपका 97% आ रहा है। मतलब इसमें से अभी तक देखें कोई भी 100% नहीं है। तो 100% क्या है, जीवन के सभी समस्याओं का समाधान संभव है यदि हमारा एटीट्यूड या दृष्टिकोण सही हो। आप एटीट्यूड को अगर ऐड करें नंबर से तो ये 100% सफल पाया जा सकता है। मतलब 100% सफलता के लिए आपका एटीट्यूड बहुत अच्छा होना चाहिए।